हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y hundred Android mobile phone में आप जो है vibrate for call setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये vibrate for call setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज को आप ओपन कर लीजिए इसे, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लेंगे तो सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये साउंड का। साउंड पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। साउंड के इस पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा vibrate for call. Vibrate for call इस ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट करना है। अब vibrate for call का ये पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको ये ना नीचे की साइड ये दो ऑप्शन दे रखे होते हैं, ऑलवेज वाइब्रेट और vibrate then ring gradually, ठीक है। इन दोनों ऑप्शन में से आप जो है ना एक ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप ऑलवेज वाइब्रेट पे सिलेक्ट करेंगे ना तो तब भी आपकी जो है vibrate for call setting enable हो जाएगी। अब ये सेटिंग कैसे काम करेगी, जब भी आपके मोबाइल फोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना तो आपका मोबाइल फोन वाइब्रेट करेगा, ठीक है। सिर्फ वाइब्रेट ही नहीं, आपका फोन रिंग भी करेगा, लेकिन रिंगटोन के साथ साथ आपका मोबाइल फोन वाइब्रेट करेगा। जितनी देर तक आपका फोन रिंग रिंग करेगा उतनी देर तक आपका फोन वाइब्रेट करेगा। अगर आप इसे vibrate first then ring gradually इस ऑप्शन पर अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो भी आपकी ये vibrate for call setting enable हो जाएगी। लेकिन ये सेटिंग जो है ना थोड़ी डिफरेंट तरीके से काम करेगी। कैसे, जब भी आपके मोबाइल फोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना तो पहले आपका मोबाइल फोन एक बार वाइब्रेट करेगा, फिर उसके बाद आपका जो है ना कंटिन्यू रिंगटोन आपकी क्रिएट होगी, ठीक है। सिर्फ एक बार वाइब्रेट करेगा पहले, फिर उसके बाद कंटिन्यू रिंगटोन क्रिएट होगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना इनकमिंग कॉल आने पे ये सेटिंग इस तरीके से काम करेगी। आप इन दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपकी ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम करेगी। अब मैं आपको ये vibrate for call setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका आपको बता देता हूँ आपके मोबाइल फोन में। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे सेलेक्ट करना है। अब आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में टाइप करना है vibrate for call, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको यहाँ पे पूरा का पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा vibrate for call का, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का, ठीक है।